हम जल्द ही कस्मीर पर आतन की खुल्ला करने वाले हैं शान तेरी नाकम होने देंगे वतन सबी दोस्तों को नवश्कार पहला सस्रियाकाल केचन आलचाल गरपनला सब ठीक है वाल ना नाती ना बुड़ बाड़ी तो ना अभी मैं हूँ अपने घर गाउंपे ना और मौसम आज मैंने बहुत ही खराब हो रहा है लगवालगवार 24-30 गंटे होगे नन इस्टोप बारिश चल दी है और अभी भी बारिश ही आने में और मैं पूरा का पूरा पूरा पुरा ट्यार हो चुकँ हूँ अभी मैंने जाना है इस्कूल रित से और स्कूल की बस वगरा चले गई तो अब मेरको भी निकलना है ताइम हो रहा है वासे तो इसकूल में छोड़ती थी बट ना जो कल फिप्टी नगवस्त है तो बच्चों की प्रेपरेशन करानी तैयारी करानी उसकी प्रोग्राम सो करागी तो उसके लिए भी जाना है हम भूने स्कूल और मौसम इतना खराब हो रहा है तो ये पूरा पूरा कोहरा लगाया मतलब दुंदी से दुंदी से कुस्छ दिखने रहा है तो अब ताइम हो रहा है निकलते आराम-ाराम से आना ममें जाने हैं यह है मेरा बैग अब इसको रखना पड़ेगा और यह कट्ट कपल्व बैठा यह जा रहा हमें ऑलु बाई यह चल चाल में जा रहा हूं ठीक है तो फिर चलते हैं अंब आराम आराम से और फिर आएंगे जब टाइम्मीलेगा ना छुट्टी होगी अगले संडे या जब होगी फिर आएंगे गर उसके बाद कि और मेने बैगना यहां रखा ऐसे अगर मेरा पेट ऐसी होता तो ऐसा लगता फिर यह वाह मज़ा आता है मतलब ना ऐसी इसमें थाली रखी जातीक्ति जब खाना आना खाना होता है ना तो यहां पर थाली रख कर आराम से खाया जा सकता है तो भाई अब डालते हैं इसकी हंदिग्गी में ना बैक को डाल देते हैं चलो इसको रखते हैं इधर रख यह जाएगा इसमें अपनी जगह पे इसको यहां कर देते हैं पैक और इसको लटताते हैं आगे पे इधर साइट और यह रापना हेलमेट इसको रखते हैं आईसे तो भाई गाड़ी दो निगल गी बार ना अब चलते हैं इसमें से अभी इसकूल में पहुंच गया हमें और बारेश भी लगी रही है और बच्चों को तयार कराना है कल गे लिए उनकी तैयारी अभी अच्छी से हो नहीं पाई है तो आज वही चीज करानी है तो देखते हैं कि कैसे कैसे बच्चे तैयार हो रहे हैं कैसे उनकी प्रेपरेशन हो रही है हम जल्द ही कश्मीर पर आतंकी खुला करने वाले हैं कुराने पाख की तारिक में इंशाओ लिए प्रेशन हमारा होगा कश्मीर हमारा होगा असिस्टायंग्कॉस्त आजिस्टंग्यण्द श्रियाच्गाटी स्वीधा का सलामीदएंगय कैसलामीदए कि रवान गोमा भाई यत्यु जय facets ocas Ei जू मतरे दूलातू कि रवान गोमा भाई यत्यरु जव ár दूलातू कि रवैंगे मभाइश है तो अभी मैं रूम पे पहुच चुका हूँ और खाना भी नभी हो गया मेरा और बारिस है ना अभी भी लगी है आज दिन भरी बारिस है मतलब और कल का पता नहीं कैसा रहता मौसम कल अगर तो जो बच्चों ने मैंनत किया है तीन चार गंटे भी पढ़ाना है इसके बाद नॉन स्टॉप टाइम हो गया भी लगवक चार बजी है और पहुंचूंगा मैं अब रूम पे साधे साथ आठ बजे के टाइम पे ठीक है तो फिर मिलते हैं आगे आप लोग बने लिए व्लॉग में है ना कि अब भी वारिस लगने में है बहुत ही ज्यादा है अब पधा निकलका क्या होता है ऐसी है तो कोचिंग दे करके आ गया हूं में और टाइम आड़ बच चुग है और थकान वगन भी काफी ज्यादा अब खाना बनाने है खाना बना कि सीद्धे सो जाना है फिर मॉनिंग में उठना भी जल्दी और फिर देखते हैं कल का प्रोग्राम कैसा रहता है और अगर बारिस नहीं हुई प्रोग्राम अच्छे से उंगे न तो आपको भी जरूर दिखाएंगे प्रोग्राम जो हमारे बच्चों ने कितनी मेहनत किये और कैसे कैसे प्रोग्राम किये है तो बाई बाई